दोस्तों, suzlon energy की बात करें, स्टॉक के अंदर आज हमने कुछ गिरावट देखी है। आप देख सकते हो कि पॉजिटिव माहौल में ये गिरावट है, इसके पीछे वजह है प्रॉफिट बुकिंग। अब आप समझ सकते हो कि एक तरफा कोई स्टॉक दौड़ता नहीं है। यहाँ पे काफ़ी लोग हैं जो लगातार बहुत बड़े सपने पाल लेते हैं कि ये स्टॉक एक तरफा दौड़ते हुए थर्टी हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा, ऐसा होता नहीं है। प्रॉफिट बुकिंग तो ज़रूर आती है, क्योंकि जो बड़े इन्वेस्टर है वो यहाँ पे काफ़ी भारी मात्रा में निवेश करते हैं, उनके जो शेयर होते हैं वो करोड़ों की क्वांटिटी में होते हैं। ऐसे में यहाँ पे उनको बहुत ही भारी प्रॉफिट होता है और वो प्रॉफिट बुक जरूर करते हैं। और आज की डील के अंदर वो समझ में आ रही है बात कि बड़े फंड हाउस ने जम के खरीदारी की है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि स्टॉक बहुत ज़्यादा गिरने वाला है। यहाँ से एक ज़बरदस्त तेज़ी के लिए फिर स्टॉक तैयार हो रहा है। तो क्या करना चाहिए सुजलॉन में? क्या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर और मिड टर्म इन्वेस्टर को इस समय प्रॉफिट बुक का मौका है, और क्या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इस समय निवेश कर सकते हैं? इन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। यहाँ पे suzlon energy ने एक्सचेंज को यहाँ पे एक बड़ी नोटिस के माध्यम से जानकारी दी है। यहाँ पे सुजलॉन ने जो मीटिंग की थी 12 जून को, उसमें एक बड़ा फैसला किया है। क्या है वो फैसला, उसको समझने की कोशिश करेंगे। और क्या आने वाले समय सुजलॉन में एक ज़बरदस्त तेज़ी का दौर आ सकता है, क्या ये स्टॉक थ्री डिजिट में जा सकता है, इन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज B S E Sensex sixty three thousand one hundred forty three के स्तर पर क्लोजिंग दी है, जहाँ पे 418 पॉइंट की ज़बरदस्त तेज़ी थी। तो आज बाजार ने तेज़ी दिखाई है ज़बरदस्त, पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट दौड़ा बाजार, और इसके पीछे वजह है एफ आई का पॉजिटिव रुझान। निफ्टी एनर्जी में भी शानदार तेजी थी, आप देख सकते हो twenty four thousand three hundred ninety nine के स्तर पे पॉइंट फाइव फोर परसेंट की तेजी, लगभग आधा परसेंट से ऊपर की तेजी। लेकिन सुजलॉन में हमें गिरावट देखने को मिली। आप देख सकते हो स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 15.40 पर, क्लोजिंग थी कल की 15.30 की। उसके बाद में स्टॉक ने 15.75 का हाई भी बनाया, यानी कुछ समय के लिए स्टॉक में अच्छी खासी तेजी बनी। लेकिन जो लो बना वो 14.75 का, यानी 15 के स्तर को इसने तोड़ा, स्टॉक नीचे गया। लेकिन उसके बाद में बड़े फंड हाउस की ज़बरदस्त खरीदारी शुरू हुई वो दो बजे के बाद, उसकी वजह से स्टॉक की क्लोजिंग फिर से 15 के ऊपर रही, 15.10 पर, जहाँ पे 1.31% की गिरावट के साथ में क्लोजिंग दी है। तो गिरावट मामूली, इससे डरने की बात नहीं, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग तो आएगी जब स्टॉक बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है। आप देख सकते हो पिछले एक महीने में स्टॉक ने 83% का बम्पर रिटर्न दिया है, और ये आप समझ सकते हो कि जो स्टॉक 8 के आसपास था वो इस समय 15 के पार है। तो बिल्कुल प्रॉफिट बुकिंग लाजमी है। और जो इन्वेस्टर जिन्होंने शॉर्ट टर्म के लिए निवेश किया होगा उनको एक महीने में उनकी रकम एक तरह से देखें तो डबल हो रही है। ऐसे में कोई भी प्रॉफिट बुकिंग करेगा ही करेगा। और मैंने भी आपको लगातार प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दी हुई है। लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए एक मल्टी बैगर स्टॉक है जो आने वाले समय बहुत नए कीर्तिमान स्थापित करेगा। आपको ये भी पता होगा कोविड काल में स्टॉक वन रुपीज़ के आसपास था और वहाँ से ये दौड़ा, तो इसने जो हाई बनाई थी आप देख सकते हो कि 14 जनवरी 2022 को ये लगभग ट्वेल्व रुपीज़ के आसपास पहुँच गया था। उसके बाद में इसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट फिर शुरू हुई।
अब रिसेंटली देखें तो ये पंद्रह जुलाई 2022 को भी इसने 5.83 का फिर से लो बनाया था, यानी ऊपर के लेवल से देखें तो आधी कीमत पे आ चुका था स्टॉक और काफ़ी समय तक उस करेक्शन के दौर में रहा। और सबसे जो बड़ी बात है कि उसके बाद स्टॉक ने एट रुपीज़ के मजबूत सपोर्ट को काफ़ी समय तक पकड़ के रखा। वहाँ पे लगभग साल भर से उसी के आसपास ट्रेड हुआ है, थोड़ा सा नीचे जरूर गया लेकिन फिर से उसने एट के सपोर्ट को पकड़ा। और ये बात मैंने लगातार बोली थी कि यहाँ पे खरीदारी का मौका है और काफ़ी लोगों ने उस समय खरीदारी भी की है और इसको बहुत भारी यहाँ पे प्रॉफिट मिल रहा है। वैसे तो इस समय सुजलॉन पे बहुत सारे लोग वीडियो बना रहे, लगातार बना रहे कि ये इतना जाएगा इतना जाएगा, लेकिन जब गिरावट हो रही थी तब कोई नहीं कह रहा था कि सुजलॉन में निवेश करना चाहिए। सब यही कह रहे थे कि इससे अवॉइड कीजिए, इसको, इससे दूर हो जाइए। लेकिन उसी समय भी मैंने कहा था कि गिरावट का फ़ायदा उठा के निवेश करें और जिसने लगभग आठ रुपये के आसपास खरीदारी की उसको बेहतर रिटर्न इस समय मिल रहा है। और अगर वो शॉर्ट टर्म मीडियम इन्वेस्टर है तो उनको प्रॉफिट बुक करना चाहिए। आप ये देख ही सकते हो अट्ठाईस मार्च दो हज़ार तेईस को ये सात रुपये तक चला गया था और वहाँ से इसने शानदार एक तेज़ी दिखाई है। अब यहाँ पे वॉल्यूम में काफ़ी अच्छा इजाफा है। पिछले एक महीने पहले इसका 40 करोड़ का वॉल्यूम था, 12 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 77 करोड़ का वॉल्यूम होता, 23 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। कल 56 करोड़ का वॉल्यूम होता, 22 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और आज भी 45 करोड़ के ऊपर का वॉल्यूम हो चुका है। अब यहाँ पे सुजलॉन की तरफ से जो कल काफ़ी बड़ी मीटिंग रखी गई थी, 12 जून को कंपनी की जो बोर्ड मीटिंग हुई थी उसमें फैसला लिया गया कि, कि जो शेयर जारी किए गए थे, आप देख सकते हो कि राइट इशू के माध्यम से जो शेयर दिए गए थे अब उसको कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे अप्रूवल मिल चुका है, यानी जो शेयर है वो अब कन्वर्ट कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ninety two lakh sixty five thousand four hundred six जो शेयर है उसको जो पूरी तरह से देखें तो उसको भी कन्वर्ट किया जाएगा और इसका अप्रूवल मिल चुका है। तो जो फेस वैल्यू है इसकी दो रुपये की, उसके हिसाब से जो शेयर जारी किए गए थे और जो कस्टमर थे, जो शेयर होल्डर थे, उनको पाँच रुपये में शेयर मिले थे और काफ़ी ज़्यादा उनको डिस्काउंट में शेयर दिए गए थे, क्योंकि आप देख सकते हो उस समय प्राइस जब ये लाया गया था राइट इशू उस समय आठ रुपये के आसपास थे, उस हिसाब से उनको तीन रुपये का फ़ायदा भी होता। और अब आप देख सकते हो कि ये प्रोसेस पूरा कंप्लीट कर लिया गया है और कल की बोर्ड मीटिंग में इसके ऊपर फैसला हो गया है, अप्रूवल मिल चुका है। देख सकते हो कि ये जो आज प्रॉफिट बुकिंग हुई इसके पीछे वजह ये है गिरावट की प्रॉफिट बुकिंग और दूसरा कोई रीज़न नहीं है। फंडामेंटल कंपनी के आज अच्छे हैं। कंपनी देख सकते हो कि अपने डेट को लगातार कम कर रही है, कंपनी के खर्च में कटौती हुई है, इस बार प्रॉफिट में बढ़ोतरी हुई है। ये सारे जो रीज़न है ये काफ़ी है इसको आगे लेके जाने के लिए। तो यहाँ पे जो देख सकते हो कि जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका कहना है कि जिस सेक्टर में कंपनी काम कर रही है उसमें आने वाले समय बहुत सारी संभावना है। ऐसे में इसका कंपनी का भविष्य काफ़ी उज्जवल है। तो एक लंबे समय के लिए आप इसको होल्ड करके रख सकते हैं। फंडामेंटल आपको देखते रहना चाहिए, लेकिन निवेश आप एक लॉन्ग टर्म के लिए करके रख सकते हैं इसमें। दूसरी तरफ देखें तो सीएमटी के फाउंडर जो सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र है आशीष, उनका कहना है कि स्टॉक में एक तरह से देखें तो पॉजिटिव माहौल बना हुआ है और आने वाले समय इसके जो टारगेट है वो 19 के देखने को मिल सकते हैं, लेकिन जो सपोर्ट है इसका ट्वेल्व रुपीज़ का है। तो ट्वेल्व रुपीज़ के सपोर्ट के साथ में आपको इसमें बने रहना है और 19 के टारगेट के आसपास आप खरीदारी का आपको मौका मिल जाएगा।
तो ये इसके सपोर्ट और टारगेट दिखाई दे रहे हैं और लगभग यही टारगेट सबकी तरफ से निकल के भी आ रहे हैं। तो एक तरफा ये तेज़ी के माहौल में 19-20 तक जाने की संभावना, उसके बाद में कुछ यहाँ पे कंसोलिडेशन मोड आएगा, उसके बाद में फिर से एक नई तेज़ी के लिए स्टॉक तैयार हो जाएगा। लेकिन इसकी रेस अभी बाकी है, स्टॉक बहुत ऊपर तक जाएगा। अब हम चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ से जिसकी वजह से आज ये पूरी बाजी पलटी और गिरावट हुई। तो देख सकते हो सुबह नौ बजकर सोलह मिनट पर 15.25 की प्राइस से forty four lakh eighteen thousand शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद नौ बजकर इक्कीस मिनट पर 15.55 की प्राइस से thirty five lakh eighty one thousand शेयरों की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग और हुई। फिर देख सकते हो कि नौ बजकर छत्तीस मिनट पर 15.75 की प्राइस से twenty lakh twenty five thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर छत्तीस मिनट पर 15.75 की प्राइस से sixty eight lakh thirty two thousand शेयरों की एक बम्पर बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर चालीस मिनट पर 15.45 की प्राइस से forty four lakh seventy four thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई। उसके बाद नौ बजकर अड़तालीस मिनट पर 15 की प्राइस से forty two lakh twenty three thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली और हुई। और ये सुबह 10 बजे के पहले पहले जम के प्रॉफिट बुकिंग हुई है। किसी बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे काफ़ी माल बेचा और इस वजह से थोड़ा सा स्टॉक में दबाव बनने लगा। लेकिन उसके बाद नौ बजकर छप्पन मिनट पर आप देख सकते हो फिफ्टीन की प्राइस से twenty two lakh eleven thousand शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। फिर दो बजकर छियालीस मिनट पर 15.10 की प्राइस से twenty one lakh sixty three thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद तीन बजकर पच्चीस मिनट पर 15.15 की प्राइस से देख सकते हैं कि nineteen lakh eighty eight thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद फिर उसके बाद देख सकते हो तीन बजकर उनतीस मिनट पर बाजार बिल्कुल क्लोज होते हुए देख सकते हो 15.15 की प्राइस से fifteen lakh twenty eight thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। तो ये तो क्लियरली समझ में आ रहा है कि सुबह 10 बजे तक तो प्रॉफिट बुकिंग हुई है, उसके बाद जो डील है वो बड़ी डील तो सारी की सारी खरीदारी की है और ये इशारा है कि स्टॉक फिर से दौड़ेगा। यहाँ पे कोई पूरे दिन बड़ी प्रॉफिट बुकिंग नहीं हुई है और इस वजह से स्टॉक में बड़ी गिरावट भी नहीं हुई है और एक तेज़ी के लिए फिर स्टॉक तैयार है। अब एक बार हम इसके पिवोट लेवल को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर गिरावट और हो जाती है तो 14.47 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक आपको 13.63 तक जाता हुआ दिखाई देगा और यहाँ पर भी नहीं रुका तो फिर तीसरा सपोर्ट 13.17 का है। पॉजिटिव माहौल बना तो आप देख सकते हो 15.77 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार कर लिया तो फिर 16.23 तक स्टॉक जाएगा और वहाँ तक पहुँच गया फिर 17.07 यानी 17 का टारगेट देखने को मिल सकता है। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उनको बने रहना है, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर एक बार प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। आप चाहे तो आधे शेयर बेचे, आधे शेयर रख दे, नीचे जाने पे फिर खरीदारी करें, लेकिन मौका है इस समय एक लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करने का, यह आने वाले समय आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.